मेरे प्यारे दोस्तों, ये ज़िंदगी भी अजीब चीज़ है। आज एकाएक उन पुराने दिनों की याद आ गई जब मैंने अपनी पहली कविता लिखी थी, जिसका शीर्षक है गाय घाट गायघट्टी। बात उस समय की है जब विधानसभा का चुनाव चल रहा था और मेरी बुआ श्रीमती विजया सिंह गायघट्टी विधानसभा से चुनाव लड़ रही थी। और ख़ासकर इस कविता में मुख्य पांच व्यक्तित्व के लोग किरदार हैं, जिनमें सबसे पहला है मेरे दादाजी स्वर्गीय डॉक्टर डॉक्टर शत्रुघ्न, जो एक स्वतंत्रता सेनानी थे, और उनके मित्र स्वर्गीय नीतीश्वर बाबू। और तीसरा कवि बेनीपुरी जी, जिन्हें आप लोग तो अच्छी तरह जानते हैं। और चौथा है बउआ साहेब। बउआ साहेब एक महान संत थे। और पांचवा उस क्षेत्र की वीरांगना बेटी श्रीमती विजया सिंह। तो आते हैं अब मेरे दादाजी स्वर्गीय स्वतंत्रता सेनानी डॉक्टर शत्रुघ्न प्रसाद, डॉक्टर शत्रुघ्न की याद में, उनके स्मृति में एक कविता आप लोग को हम सुना रहे हैं। अगर पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। कविता का शीर्षक है गाय घाट। कमरथू हमारा गौरव है, कमरथू हमारा गौरव है, जा रंग हमारा सौरभ है, रौना पूरा से बुधकारा तक हम सतयुग द्वापर तेता हैं, हम सतयुग द्वापर तेता हैं, हम गाय घाट भूमि पर नेता हैं, हम गाय घाट भूमि पर नेता हैं। रौना पूरा से बुधकारा तक हम सतयुग द्वापर तेता हैं, हम गाय घाट भूमि पर नेता हैं, हम गाय घाट भूमि पर नेता हैं। बउआ साहेब का उपवन है यह, बउआ साहेब का उपवन है यह, कवि बेनीपुरी का चितवन है। बउआ साहेब का उपवन है यह, कवि बेनीपुरी का चितवन है। पौरुष को यह प्रतिभा देती, हम प्रतिभा के अभिनेता हैं। पौरुष को यह प्रतिभा देती, हम प्रतिभा के अभिनेता हैं। हम गाय घाट भूमि पर नेता हैं, हम गाय घाट भूमि पर नेता हैं। कमरथू हमारा गौरव है, जा रंग हमारा सौरभ है, रौना पूरा से बुधकारा तक हम सतयुग द्वापर तेता हैं, हम गाय घाट भूमि पर नेता हैं, हम गाय घाट भूमि पर नेता हैं। स्वर्गीय नीतीश्वर बाबू की जन्मभूमि है यह, स्वर्गीय नीतीश्वर बाबू की जन्मभूमि है यह, स्वर्गीय नीतीश्वर बाबू की जन्मभूमि है यह, डॉक्टर शत्रुघ्न की कर्मभूमि है।
स्वर्गीय नीतीश्वर बाबू की जन्मभूमि भूमि है यह, डॉक्टर शत्रुघ्न की कर्म भूमि है। हम गाय घाट भूमि पर नेता हैं, हम गाय घाट भूमि पर नेता हैं, हम गाय घाट भूमि पर नेता हैं। यह वीरांगना विजया का घर है, यह वीरांगना विजया का घर है, जिसका गुण गाय घाट में भास्वर है। यह वीरांगना विजया का घर है, जिसका गुण गाय घाट में भास्वर है। हम गाय घाट भूमि पर नेता हैं, हम गाय घाट भूमि पर नेता हैं। जय जय गाय घाट जय पुण्यधाम, जय जय गाय घाट जय पुण्यधाम, हे माँ तुझको सादर प्रणाम। जय जय गाय घाट जय पुण्यधाम पुण्यधाम, हे माँ तुझको सादर प्रणाम। वर दे माँ की हम एक बने, वर दे माँ की हम एक बने, हम सारस्वत गाय घाट विजेता हैं, हम गाय घाट भूमि पर नेता हैं, हम गाय घाट भूमि पर नेता हैं। जय श्री राम।